भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 उत्तर प्रदेश शरकार के मंत्रे मंडल के लेरे वरिष्ट सयोगे प्रदेश के नगर विकास और उर्जा की बिवाग के मंत्रे स्यर्विंदु कुमार सर्मा जे शोहें दे राजभर पार्टी के अध्यक्षर और प्रदेश सरकार में मंत्रे से ओन प्रकास राजभर जे प्रदेश सरकार के इं मंत्रे से दाराशी चोहां जे मानने सांसर आजमगर और बोग्पुरी के सुपरिस्कार से दिनेश लाल यादव मिरूवा जे विदान परिशत के सदस्य या स्वंद सिंग जे विक्रांट सिंग जे मानने विदायक सी राम बिलास चोहां जी बारती जनता पालती के छेत्री अध्याट सिस एजानन्द राय जी और हमारी लुक्त्रिय प्रक्यासी दॉक्तर अरविंद राजभर जी बारती जनता पालती के जिला के अध्याट सीमती नुकूर अग्रवाजी रमेश सिंग जी मुन्ना दुवी जी देवेंद्र सिंग जी और मंच परपस्ति हमारी सबी पदाधिकारिकांड अबस्तित दैन और भाईयों लोग सबा चुनाओं के छै चरण पूरे हो चुके हैं अन्तिम और सात्वे चरण में आज भोशी संस्तियशीव पर आप सभी मद्दाताओं से अपील करने के लिए मुझे भी आना पड़ा है बैन और भाईयों पुरे देश के अंदर प्रणान मंत्री मोगी जी के समर्थन में जनता जनारदन का जो आश्रिवात प्रत हो रहा है छै चरणों ने सावित कर दिया है कि अपकी बार चार सो पार अपकी बार चार सो पार के एक तारगेट को भार्षी चंता पार्टी और स्वयोगी दाल प्राप्त करने के और केजी के साथ आगे वढ़े हैं और उसी में गोसी संस्तिय छेत्र के मद्दाताओं का अस्त्रिवात लेने के लिए आज ये मंचर यहाँ पर आपके बीच पस्तित है बैन और भायो कलादने प्रदान वंत्री जी का ये मार्ग दर्सन आपको प्राप्त हुआ हम सब जानते हैं इसले दस वर्स में देश की तक्दीर को बदलने का काम मोदी जी ने किया है आज देश के अंदर शुरक्षा का जो बेटर वातावरन है मोदी जी के कारण देश का सम्मान बढ़ा है मोदी जी के कारण दिकास के जो बड़े-बड़े कारे हो रहे हैं हाईवे के रूप में, रेलवे के रूप में, बड़े-बड़े सहस्थान बन रहे हैं, कहीं मेडिकल कॉलेज, कहीं IIT, कहीं IIM, कहीं TIPAL IT, कहीं NIT, वह मोधी जी के कारण, और गरीबों के कल्यान के लिए भी, जो कार हुए हैं, चाए वहा असी करोड गरीबों को फिरी में राशन के स्विधा का अपलब्द कराने का हो, चाए वहा साथ करोड गरीबों को पांच लाख रुपे की आई उस्मान भारत के स्विधा देने का कारे हो, बारा करोड किसानों को किसान सम्मानी की का कारे हो, या फिर बारा करोड घड़ों में सोचाले के निर्मान का, बैनर भायों, या सब कार्य मोधी जी के नित्र तमयवा है, और मोधी जी ने का है, ये चार जून को जब फिर एक बार मोधी सरकार बने दी, तो सत्तर वर्स से ओपर के, हरे एक बुजर्ग को प्रतिवर्स पांच लाग रुपे का आयुस्मान भारत की उप्चार की सुभ़ा प्लब्ब करवाएंगे, चार करोड लोगों को मकान मिल गए हैं, बचेवे गरीबों को भी मकान देने का काम करेंगे, बैन और वाईों एक तरफ भारती जन्ता पार्टी मोधी जी के नित्रिक्व में, गाउं के लिए, गरीब के लिए, दलिक के लिए, पिछणों के लिए, किसानों के लिए, यवाओं के लिए, महिलाओं के लिए, मैंने कारिकरम यह हैं उनको लेकर के आये हैं और दूसरी वो कॉंग्रिस और समाजवादी पार्टी का इंडी गड़वन्दन है बैन और भाईयो जिसकी सोच ही नकाराख्मक है जो बहुत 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 करते हैं और भारत का भी बहुत करते हैं जलितों कभी दिरोज करते हैं पिछड़ों के हकों में बखेती डालते हैं बैन और भाईयों इनकी घोचना पत्र को अगर आप देखेंगे तेनका घोचना पत्र लगता है जैसे कोई मुस्लिम लीग का घोचना पत्र हो और इसलिए आज मैं आपके रीचाया हूँ समाजवाजी पाश्टी और कॉंग्रेश का घोचना पत्र कहता है बैन और भाईयों इनका घोचना पत्र कहता है कि अगर कॉंग्रेश ने तृत्व की सरकार बनी तो वहाँ आरक्षन का लाप मुसल्मानों को भी देने का काम करेंगे बैन और भाईयों क्या पिछली जाती के और अनुसुची जाती के आरक्षन में कॉंग्रेश और समाजवाजी पार्टी को सेंद लगाने की चूड देंगे क्या आप मैं अब जानना चाहता हूँ क्या आप सेंद लगाने की चूड देंगे बैन और वाईयों बावा साथ धिमराम बेक करने भी कहा था कि आरक्षण का अधार धर्म नहीं हो सकता आरक्षण अनुपुची जाती अनुपुची जंजाती और पिछली जाती के लोगों कोई मिलना चाहिए लेकिन एक कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी के लोग आपके हकों में बकेटी डालना चाहते हैं और इसलिए अम्बोग आये हैं बैन और वाईयों इन से साथान होनी क्यों सकता है इनका घोचना पत्र कहता है कि अगर सथा में आएंगे तो जनता जनारगन पर वरासक टैक्स लगाएंगे वरासक टैक्स का मतलब जानते हैं आप वरासक टैक्स का मतलब आपके बापदादों ने पुर्वजों ने कोई संपत्री बनाई है आपको मिली है तो कॉंग्रेज की सरकार आने पर समाजवादी पार्टी की सरकार आने पर इनके द्वारा और संपत्री को आधा ले लिया जाएगा और आधा ले करके उसे रोहुंग्या को पाकिस्तानियों को बांगला देशियों को बाटने का काम होगा वैन और वाईयों कि आप इसको स्विकार करेंगे अपनी प्रापर्टी पर ठकैटी डालने की छूट दिन्वाएंगे क्या और तीसरी बात क्या कहते हैं किस अबता में आए तो प्रस्नल कानून लागो करेंगे प्रस्नल कानून का मतलब आप जानते हैं प्रस्नल कानून का मतलब तालिबानी सासन बेटी स्कूल नहीं जा पाएगी मेलाएं बाजार नहीं जा पाएगी तीन पलाटी को पर्था को ये फिर से चालू करवाएगी बुर्के के अंदर मेलाओं को दोबक्य रहना पड़ेगा बारत के समिधान का अपमान है बारत बारत साब दिमराम बेट करके द्वारा बनाएगा समिधान से चलेगा बारत में तालिबानी कानून लागून नहीं होने दिया जाएगा बारत के इंदर सरियत का कानून लागून नहीं होगा और इसलिए आज हम सब आपके बीचाएं है देश की ज्वावाज है पिर एक बार मोधी सरकार का और मोधी सरकार इसने जिससे बेनर वाईयों जिससे मोधी सरकार इसलिए जिससे हमसाब एक कर्तक गिता ग्यापित कर सकें कर्तक गिता किस बात के लिए इस के लिए कि जो राम को लाएं है क्यों मौव की जनतारी यही काती है दोना आप्ता के मुझे बता जो राम को लाएं है जो राम को लाए हैं आप इससे सहमत हैं सहमत हैं बैनर वायों इसलिए अम्वों का आपके पास आए हैं यही अपील करने के लिए आये हैं यहां पे NDA का प्रक्यासी सोहजोर राजबर पार्टी के बैनर तले चुना लड़ा है बारती चंता पार्टी अपना दल निसाद राज़ पार्टी राश्तिय लोग दल यह सभी प्रक्यासी को अपना सवर्थन दे रहे हैं और अर्विंद राजवर एक युवा जुजारू प्रक्यासी है एक युवा अगर आपका पृतनित्वा करेगा तो बैंवर भायों कहां गरीत के लिए कारें करेंगा मौट के विकास के लिए कारे करेगा यहां के पूर सांसत से उम्राव सिंग जी के सपनों को साकार करेगा से कल्पनात राय के सपनों को साकार करेगा डॉक्ता स्यानन पांडे जीने जो सपना देखा था हल्दी घाटी के मात्यम से हल्दी घाटी की उस देश भट्टी की जार को गांतां ताट घर घर तक पहुँचाने का काम और विकास की प्रक्रिया के साथ जोडने का काम अर्विंद राजभर करेंगे और इसलिए आज हम सब NDA के नेकादे मैं स्वयम भी आपके पास आये हैं आपसे कहने के लिए अर्विंद राजभर को एक मौका दीजिए अर्विंद राजभर को चुना जिताएंगे महों दोनों आजपा के मुझे बताओ दोनों हाथ पा करके जहां तक मेरी आवाज जा रही है इधर इधर भी इधर भी दोनों हाथ पा करके चनाज जीत के अर्विंद राज़ पर जाएंगे जाएंगे लेकिन इसके लिए आपको दो काम करने होंगे करेंगे पहला काम पहला काम आज 27 तारिक हो गई 28, 29, 31 चार दिन आप घर-घर संपर्क कर सकते हैं करेंगे ये चार दिन देश के लिए दिनगे इन चार दिनों में आप में से हर वेक्टि कितने लोग हैं जो दस-दस घरों में जा करके सुयल देवराजभर पार्टी के इसनाचिन चड़ी ऐनि बुढ़ापे का सहारा चड़ी देखो उसके बाप ने अभी से अपनी बुढ़ापे का सहारा चड़ी अपनी पुत्र को पकड़ाया है अरे तो ये गोशी और मौव के लिए सहारा बने की है चड़ी एनडिये की सहारा है चड़ी और इसलिए इस चड़ी को आपको भी विकास का सहारा बनाना है बनाएंगे इसके लिए आप मेंसे हर पक्ति पक्ति दिन कल से ले करके 31 मई तक घर घर जाना है जाएंगे जाएंगे दस दस घर में जाकरके चार दिनों में 40 घर और पहली जून को पहली जून को उन 40 घरों में लगभट देड़ सो से दो सो मदाता होंगे उन मदाताओं को मदान कराना है कराएंगे कराएंगे एंडे के प्रत्यासी अर्विंदर राजबर को भारी बहुमत से विज़ई बनाएंगे माहन के अदर आज भी आप भैवित हो रहे हैं क्या माहन के दंगों की तरह भैवित हो रहे हैं कैज़े अरे माफ्या सब मिट्ती में मिल गया माभ्य sitä कुछ नहीं बचाया मैं क्यों आप से कहने के लिए आया हूँ अब तो आपको अचल पूट करके चिता के चिता के यहाद बेजना चाहिए बेजना चाहिए भेजेंगे दोनों आपके मुझे बताओ आवाज इत्ती आनी चाहिए देखो मैं 200 सवहा करने के बाद मेरी आवाज जित्ती तेज है आपकी उससे भी आपी है आ मुझे बताओ अरविंदर आजबर भारी बावत से विजयी बन करके जाएंगे जाएंगे शड़ी चुनाचिन पर घोसी से एंडे के प्रक्यासी को विजयी बनाके वेजेंगे लेकिन इसके लिए दोस्वर्पें आपके सामने करेंगे इसके इंफार कारें तो फिर मेरे साथ बोलेंगे भारत मता की जैश्री राम जैश्री राम जैश्री राम